हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ आलू से बनने वाला बहुत ही मज़ेदार सा snacks. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ख़ास बात इसकी ये है कि आप इसे महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। बच्चों को बहुत ही पसंद आता है ये snacks और आप इसे स्टोर करिए, जब भी दिल करे फ्रीज़र से निकालिए और इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे बनाना कैसे है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले आलू लेना है। तो मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसे अच्छे से छील लिया है। छीलने के बाद हमें आलूओं को रफली चॉप कर लेना है। तो इस तरीके से हम इसे रफली चॉप कर लेंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं काटना है हमें, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं काटना है। तो यहाँ पे मैंने सारे आलू को इस तरीके से कट कर लिया है। अब यहाँ पे एक पतीला लेंगे और इसे हम उबलने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट पानी के साथ उबाल दिया है इसे। आप चाहे तो पानी को फेंक दें और दूसरे पानी में डाल करके इसे उबाल सकते हैं। तो बीच-बीच में इसे हमें स्टर कर लेना है, हल्का हल्का इसे स्टर करते जाएं और इस तरीके से हमें चलाते हुए इसे पका लेना है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, घड़ी देख करके आप इसे तीन मिनट बस उबालिए और इस स्टेज तक हमें इसे उबाल लेना है। मतलब पूरा हमें नहीं उबालना है, थर्टी परसेंट हमें आलू को कुक कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो घड़ी देख करके तीन मिनट बस हमें इसे उबालना है और ये हमारा आलू जो है वो तैयार हो जाएगा। ये देखिए, तो लीजिए अब हम इसे स्ट्रेनर में छान लेते हैं और इसे अब हम होने देते हैं ठंडा, क्योंकि अभी बहुत गर्म है। तो देखिए यहाँ अब हमने ले लिया है इस तरीके का चॉपर। तो इस तरीके का चॉपर सभी के घरों में आजकल होता है, अगर नहीं है तो आगे क्या करना है मैं आपको आगे बताती हूँ। तो इस तरीके से चॉपर में हम इसे डाल करके बस हमें इसे चॉप कर लेना है। तो मोटा-मोटा ही हमें इसे चॉप करना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा बारीक नहीं होगा, ये हल्का इसका दरदरापन रहेगा इस तरीके से। ये देखिए, तो अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो फूड प्रोसेसर है तो आप उसमें भी इसको चॉप कर सकते हैं, या फिर आप इस तरीके से प्लेट में ले लें और किसी फोक की मदद से हम इसे प्रेस करते हुए इस तरीके से करेंगे। तो ध्यान रहे हमें इसे मिक्सर में नहीं करना है, वरना इसका पेस्ट बन जाएगा और वो टेक्सचर नहीं मिलेगा जो हमें इस snacks के लिए चाहिए। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से हमें फोक्स की मदद से इसे बना लेना है, तो वही सेम टेक्सचर हमें मिल जाएगा। तो इसी तरीके से मैं सारे बना लूँगी। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करते हैं, जैसे कि एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें चिली फ्लेक्स और एक चम्मच के करीब हम इसमें ऐड कर देंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग। तो यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा सीजनिंग लिया है, स्पाइस मिक्स लिया है, तो एक चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप सिंपल घर के गरम मसाले और चाट मसालों के साथ भी इसे बना सकते हैं, या फिर सादा नमक से भी आप इसे बनाएंगे ना तो भी बहुत ही मज़ेदार लगेगा। एक चौथाई चम्मच हमने इसमें काली मिर्च ऐड कर दिया है। बाइंडिंग के लिए दो चम्मच के करीब हम यहाँ पे कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे और इसके बाद इसमें हम धनिया पत्ती ऐड करके अच्छे से इसे मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा मसाले इसमें नहीं लगते हैं, बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत ही ज़बरदस्ती ये snacks बन करके रेडी होती है।
तो ये देखिए मैंने इसे मिला लिया है। इन केस अगर आपको कॉर्नफ्लावर की मात्रा कम लगे तो थोड़ा सा आप और इसमें बढ़ा सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम आप इसमें तीन चम्मच ही डालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा। और इस तरीके से पाइपिंग बैग की मदद से हम इसे इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो दूध वाली कोई भी थैली ले लीजिए, या फिर हम मैगी बनाते हैं ना, मैगी वाली जो पैकेट आती है आप उसमें भी बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे रख देंगे और दूसरी तरफ़ तेल गरम करने के लिए रख दिया था मैंने। तेल हमें मीडियम हॉट रखना है, मतलब मीडियम फ्लेम पे हमें तेल को गरम करना है। और इस तरीके से देखिए, बिल्कुल इस तरीके से हम एक चाकू या फिर इस तरीके से सीज़र की मदद से हमें इसे कट करते जाना है और हमें इसके बाइट्स मिलते जाएँगे। ये देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे हमें इसके बाइट्स मिलेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम कट कर लेंगे। तो मैं इसी तरीके से सारे बना लूँगी। स्टार्टिंग में ये हल्का हल्का चिपकेंगे, लेकिन बाद में जो होगा इसका, जब ये फ्राई हो जाएँगे तो ये अप, अपने आप ही अलग हो जाएँगे। ये देखिए इस तरीके से हल्का हल्का भी ये चिपके हुए हैं। थोड़ा सा चम्मच की मदद से आप इसे चलाते रहेंगे तो ये अलग हो जाएँगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो मैंने इसे गोल्डन होने तक इस तरीके से फ्राई कर लिया है। और हाँ, अगर आपको इसे स्टोर करना है तो जब हमने मिक्स बनाया ना, उसकी छोटी-छोटी गोली बना लीजिए और उसी गोली को आप फ्रीज़र में एयर टाइट कंटेनर में डाल करके महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। और ये हमारा मज़ेदार सा snacks बन करके इस तरीके से रेडी हो जाएगा। तो दो मिनट वाला snacks है, आप बना करके एक बार फ्रीज़र में रख लेंगे। बस जब भी दिल करे आप फ्रीज़र से निकालिए और इसे बना करके एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं आपको इसका क्रिस्पीनेस सुनाती हूँ। ये देखिए छोटू सा है लेकिन बहुत ही क्रिस्पी, करारा, मज़ेदार सा है। मेरे तो हाथ ही नहीं रुक रहे थे इसे खाते खाते। तो चलिए बनाइए आप इस रेसिपी को और मुझे ज़रूर कमेंट करिए। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.